असलाम अलेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट येर्ट बाइलोजी चैप्टर नमबर 4 के टेक्स्ट बुक के पेज नमबर 76 पर मुझूद कुछ एक्सरसाइस के सांटिफिक रीजन को डिसकस करने जा रहे हैं जिसमें पूशा जा रहा है लाइसोसोम जो के एक औरगिनील है जो सेल के अंदर पाया जाता है उससे सुसाइडल से क्यों कंसिडर के जाता है तो सबस्क्राइब लाइसोसोम के हम फंक्शन की बात करते हैं लाइसोसोम जो होता है वो एनिमल सेल के अंदर पाया जाता है और ये intra cellular digestion का काम करता है यानि बड़े particles जो सेल के अंदर दाकिर हो जाते हैं उन्हें मजीद तोड़ने का काम करता है और इनके पाफ जो enzyme होते हैं वो enzyme किलाते हैं hydrolytic enzyme और ये hydrolytic enzyme जो है ये hydrolysis करवाने की क्या रखते हैं सलायत रखते हैं तो इनके पाफ ये enzyme होते हैं जो नॉर्मली तोर पर intra cellular digestion का काम करते हैं लेकिन इन्हें suicidal set क्यों कहा जाता है तो आजिए हम discuss करते हैं Lysosome as suicidal set की सबसे पहले exam presentation के साब साब में हैं लिगा ली Lysosomes are considered as suicidal set suicidal set का मतब कि एक ऐसा set मतब थेली नुमाय structure जो अपने ही सेल को माणने की सलाहित रखता हो क्यों? Because when the membrane of Lysosome is ruptured the cell undergoes chemical breakdown on Lysosome इसे इसलिए कहा जाता है क्योंके Lysosome के आराउंड जो membrane होती है वो कभी कबार किसी वज़ोहात की बिना पर damage हो जाती है और अगर वो damage हो जाती है क्योंके इसके अंदर मुझूद जो hydrolytic enzyme होते है वो surrounding की जो proteins होते हैं उनको digest करना शूरू कर देते है और digest करते करते वो अपने ही सेल को माणने की सलाहित रखते है तो हमें कहाँ membrane of Lysosome is ruptured जब उसकी Lysosome की membrane ruptured होती है the cell undergoes chemical breakdown on lysis cell जो होता है उसमें chemical breakdown होता है lysis हो जाती है 6. Release of the enzyme cause a cell to destroy itself by digesting its own protein हमने कहाँ जो enzyme Lysosome से release हो रहे है न तो वो कोई foreign particle को digest नहीं कर दे अपने ही protein को digest करना शूरू कर देता है Lysosomes have been referred as suicidal sex और अपने ही protein को digest करने की वज़ा से वो अपने ही cell की lysis करवा देता है इसी वज़ा से Lysosome को suicidal sex का नाम देते है and this process is called autophagy इस process को हम नाम देते हैं autophagy मतलब अपनी ही चीज़ों को digest कर लीना अगर आपको हमारी वीडियो फार्दे मन लग रही है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जो कि sinboard teaching के नाम से है याद रखिएगा सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक करने से हमारी अपलोड करता तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रिसीव होंगी और याद रहे हमारी पूरी कोशिश है कि exam point of view से तमाम important scientific reason बहुत जल हम वीडियो की शेकल में अपलोड करने जा रहा है आज ही हमारी कोशिश है कि हम करीब करीब 20 से 25 scientific reason पर वीडियो हम record करें जो एक इक करके हम अपलोड करते जाएंगे Thank you very much, Allah Hafiz